Hello friends, welcome back to another video. इस वीडियो में हम जानेंगे जो हमारा कैमरे से रिकॉर्ड किया हुआ वीडियो और या स्क्रीन रिकॉर्डिंग करके हम जो एडिट किए किया हुआ वीडियो उसका साइज़ जो है वो हम YouTube के हमारे स्टूडियो में अपलोड नहीं कर पाएंगे, क्योंकि हमारा कम से कम 10 मिनट का वीडियो जो एडिट करके हम लोग आउटपुट निकालते हैं उसका जो एमबी साइज़ है बहुत बड़ा आता है, यानी 500 के अबो साइज़ आता है, फाइल साइज़ है। इतना बड़ा फाइल साइज़ जो फाइल होती है हमारी तो अपलोड करने में दिक्कत आ जाती है, क्योंकि हम बहुत सारे लोग जियो के जो नेटवर्क पे ही डिपेंड हो गए हैं, तो वो अपलोड का जो स्पीड रहता है बहुत कम रहता है और नेटवर्क भी ज़्यादा नहीं आता तो फेल हो जाता है। तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा हमारे फाइल को, इसके लिए हमारे फाइल को जो साइज़ है वो कम करना पड़ेगा, लेकिन हमारी क्वालिटी की साइज़ है वो कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होना है। तो इस वीडियो में वही जानेंगे फ्रेंड्स। चलिए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले हमेशा की तरह एक छोटी सी गुजारिश करना चाहता हूँ, चैनल में नहीं हो तो सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक कर देना और कुछ कहना चाहता है तो कमेंट में छोड़ देना। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स हम YouTube के लिए हमारा वीडियो एडिट करके आउटपुट निकाल के रखे हैं, लेकिन फाइल साइज जो है 500 MB से भी 1 GB या 2 GB के आसपास निकला होगा आपका फाइल साइज, लेकिन उसको अपलोड करने में बहुत सारी दिक्कत आती है। उतना बड़ा फाइल साइज हमारे फ़ोन से अपलोड होने में दिक्कत आती है और हमारा जो डेली लिमिट का जो एम बी भी है वो कम होता है, वन जी बी वन आपका पास जियो होता है तो वन पॉइंट फाइव जी बी या टू जी बी या थ्री जी बी का होता है, लेकिन अपलोड का जो स्पीड रहता है वो बहुत कम रहता है, स्लो रहता है। हमारा जो एम बी दिया हुआ आता है वो डाउनलोड का स्पीड होता है, लेकिन हमें क्या करना है, फाइल को हमारे यूट्यूब चैनल में अपलोड करना रहता है, तो उसके लिए फाइल का जो साइज़ है वो हम बहुत कम रखना चाहिए। तो इसके लिए हमारा वीडियो का जो फाइल साइज है वो छोटा करना पड़ेगा, लेकिन फाइल लेकिन उसके अंदर जो क्वालिटी है उसके अंदर कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होना है हमें। तो फ्रेंड्स इसके लिए हमारे जो लास्ट वीडियो में मैं बताया था, जो हर एक यूट्यूबर के लिए पांच एप्लीकेशन बहुत ज़्यादा ज़रूरी होते हैं। अगर आप नहीं देखे हो तो यहाँ पे आई बटन में वीडियो का लिंक दे दूंगा, वहाँ से जाके देख लेना। हर एक यूट्यूबर को ये पांच एप्लीकेशन ज़्यादा से ज़्यादा काम आने वाले हैं। तो उसी में से एक है हैंड ब्रेक, जो हमारा फाइल साइज कंप्रेस करता है। जब पिछली वीडियो में मैंने उसके बारे में इंट्रोडक्शन दिया था, इस वीडियो में हम उसके बारे में डिटेल्स ले जान लेते हैं, यानी हमारा फाइल लेंगे और कंप्रेस करेंगे, कितना साइज दे रहा है वो भी देखेंगे। तो चलते हैं हमारे कंप्यूटर स्क्रीन की तरफ। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मेरे पास हैंड ब्रेक है, इसको ओपन कर लेता हूँ मैं। जब पहली बार ओपन करते हैं ऐसे हर हमेशा हमारे को फाइल सेलेक्ट करने का ऑप्शन देता है। यहाँ पे फाइल फोल्डर जो बैच स्कैन होता है, यानी हमारे एक या दो या तीन, एक से ज़्यादा जो फाइल भी हम एक ही साथ में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो यहाँ पे फोल्डर सेलेक्ट करना रहता है, लेकिन हमें एक ही फाइल सेलेक्ट करना होता है। तो आप डायरेक्ट ड्रैग एंड ड्रॉप भी करके यहाँ से फाइल कन्वर्ट कर सकते हैं, सेलेक्ट कर सकते हैं। और साथ ही साथ यहाँ पे ऑप्शन भी मिल जाता है आपको सिंगल फाइल सेलेक्ट करने का। तो मैं यहाँ से फोल्डर से ड्रैग एंड ड्रॉप कर लेता हूँ। ये मेरा फाइल है, पिछले वीडियो में बताया हूँ। अगर ये अगर ये इस वीडियो में देख रहे हैं तो वो वाला जो वीडियो है वो थंबनेल के बारे में है, यहाँ पे आई बटन दे दूंगा, वहाँ जाके देख सकते हैं। तो इसी को हमें कन्वर्ट करना है। तो यहाँ पे हमें ड्रैग एंड ड्रॉप कर लेंगे तो ये ऐसे ही आ जाएगा, ये लोड हो जाएगा। लोड होने पर हमें क्या पूछेगा, फिर डेस्टिनेशन पूछेगा, यानी हमारा जो फाइल है कहाँ पे सेव करना चाहते हैं उसके यहाँ पे लोकेशन देना होगा। यहाँ से ब्राउज देना, ब्राउज करना पड़ेगा हमारा जो फाइल। और यहाँ पे मैं फाइल फोल्डर सेलेक्ट कर लिया हूँ और यहाँ पे उसका जो फाइल का नाम हमारा वीडियो का उसका नाम भी यहाँ पे दे सकते हैं। तो मैं ऑलरेडी एडिट करके जो फाइल निकाला था उसका आउटपुट नाम दिया हुआ हूँ। तो यहाँ पे आउटपुट या कुछ भी दे सकते हैं आपको। यहाँ पे हमें पहचानने के लिए फाइनल आउटपुट रखूँगा मैं, इससे हमें ये फाइनल फाइल फाइल रहेगी, इसको हमें डायरेक्ट youtube में अपलोड करना पड़ेगा। तो इसके लिए यहाँ पे सेव कर लेते हैं हम। उसके बाद हमें यहाँ पे कुछ ऑप्शन दिए होते हैं, ये पिक्चर साइज़ होती है। कई बार क्या होता है कि हमारा जो फाइल वीडियो फाइल होता है एकदम फाइल साइज़ एकदम छोटा हो जाता है, यानी हमें पोर्ट्रेट में थोड़ा बड़ा होता है हाई डेफिनेशन का, लेकिन जो कई मरतबा क्या होता है एकदम छोटे हो जाता है, जो पिछले पहले ज़माने की जो टीवी होती थी वो साइज़ के अंदर आ जाता है। तो वहाँ पे जब एरर समझ में नहीं आता है, कितने भी बार हम कन्वर्ट करेंगे कंप्रेस करेंगे तो सेम ही आता है। उसके लिए हमें क्या करना है, यहाँ पे पिक्चर जो साइज़ दिया हुआ है यहाँ पे ऑटोमेटिक रखा हुआ है। यहाँ पे ये जो टॉप और लेफ्ट और बॉटम और राइट दिया हुआ है ये सब ज़ीरो रहना ज़रूरी है। ज़ीरो रहने से क्या होता है, जैसे हमारा फाइल साइज़ होगा वही फाइल साइज़ हमें आउटपुट में मिलेगा। अगर यहाँ पे कुछ भी रीडिंग आती है ऑटोमेटिकली सेलेक्ट हो जाता है, तो यहाँ पे कस्टम में जाना है, सब जीरो कर देना है हमें, फिर ऑटोमेटिक सेलेक्ट कर लेना है, यहाँ पे ज़ीरो हो जाता है। अगर आपका फाइल साइज छोटा या कुछ हो रहा है, गड़बड़ हो रही है, तो यहाँ पे एक बार चेक कर लेना, कुछ भी नंबर नहीं रहना चाहिए यहाँ पे। और साथ ही साथ यहाँ फिल्टर भी आता है, हमें कहीं भी छेड़खानी नहीं करना चाहिए। और वीडियो होता है, यहाँ पे हम कुछ ना कुछ कर सकते हैं। यहाँ पे जो 22 दे, यहाँ पे क्वालिटी जो दिया हुआ है, यहाँ पे 22 दिया है, इसके अंदर ऑलरेडी यहाँ पे बताता हुआ है कि यहाँ पे 18 से 20 या 20 से 23 के बीच में रखने से हमारा जो वीडियो है द बेस्ट क्वालिटी हमें मिलता है। तो हमें यहाँ थोड़ा साइज़ ज़्यादा आने पर हमें क्या करना है, 23 कर सकते हैं हम, या 20 21 करने से हमारा फाइल इंक्रीज होगा, साइज जो हमारा फाइल का जो साइज़ है वो इंक्रीज होगा। 22 या 23 करने से थोड़ा कम हो जाएगा, जैसे कि 200 MB, 100 MB के आसपास कम कम हो जाएगा। इतना ही 22 रखना ही बेस्ट बेहतर रिजल्ट देता है। तो ये ओके करना है। और ऑडियो, अगर ऑडियो में कुछ भी छेड़खानी करना चाहते हैं तो यहाँ से कर सकते हैं, ऑडियो डिलीट भी करना चाहते हैं तो यहाँ से डिलीट कर सकते हैं। लेकिन हमें किसी को भी छेड़खानी नहीं करना है, क्योंकि हमारा फाइल जैसे एज इट इज चाहिए हमको, लेकिन हमारा फाइल का जो साइज़ होता है वो कम चाहिए, इतना ही है। तो हमें क्या करना है, यहाँ से अगर आप सब सब टाइटल भी होता है, यहाँ पे चैप्टर भी होता है, हमें कुछ नहीं करना है। हमें यहाँ से वीडियो को ओके कर लिया, वीडियो एक बार देख लिया और पिक्चर साइज देख लिया, उसके बाद यहाँ पे स्टार्ट एनकोडर लगा देना है। यहाँ से करने पर आपको यहाँ नीचे दिखेगा लेफ्ट साइड में, ये यहाँ पे एनकोडिंग हो रहा है पास वन ऐसे। ये फाइनल होने पर हमको फिनिश का ऑप्शन आ जाता है। तो इंतज़ार करते हैं कितनी देर में होता है और उसके बाद फाइल का जो साइज़ देख लेते हैं, दोनों फाइल के जो साइज़ होते हैं वो कंपेयर करके देखते हैं। तो उसके लिए थोड़ी देर आगे बढ़ते हैं स्पीड में। तो फ्रेंड्स यहाँ पे फिनिश हो चुका है हमारा फाइल। अब देखेंगे कि, कि पहला जो था ओरिजिनल फाइल क्या साइज़ थी और अभी हम कंप्रेस करने के बाद क्या साइज़ निकली है वो चेक कर लेते हैं। यहाँ से आपको और एक ऑप्शन यहाँ पे भी मिल जाता है प्रीसेट्स। यहाँ पे जो जो ऑप्शन आपको चाहिए वहाँ पे मिल जाता है। यहाँ वेब के लिए जीमेल का मिल जाता है, एप्पल के ये तो सब चले गए हुए हैं। अब इसके अंदर मैक्सिमम यही काम आ रहा है हम सबको। यहाँ पे फास्ट एडिट एट टेन एटी का थर्टी इसका ये काम आ रहा है हमको। ये ऑप्शन ही बेहतर रहेगा क्योंकि मैं बहुत दिन से यूज़ कर रहा हूँ। अगर इसके अंदर कोई भी छेड़खानी की तो हमारा फाइल सेट नहीं होता है, यानी साइज़ ज़्यादा आ जाता है, कुछ ना कुछ गड़बड़ होती है। तो बेहतर होगा कि आप जैसे है वैसे ही रखें। अगर ये ऑप्शन यहाँ पे सेलेक्ट नहीं हुआ है तो आप यहाँ पे देख के एक बार सेट कर लीजिए। तो यहाँ पे इसको मिनिमाइज़ कर लेते हैं और चलते हैं हमारे फाइल के साइड। यहाँ पे दो फाइल है, पहले एक फाइल थी, ये ओरिजिनल फाइल और ये हमारा कंप्रेस होने के बाद की फाइल। तो यहाँ पे इसका साइज़ देखते हैं, यहाँ पे दिख रहा होगा आपको 921 और यहाँ से भी देख लो, प्रॉपर्टीज में जाके देख लेंगे एक बार, 921 MB। ओके, इसको रहने देते हैं और इसको यहाँ पे देख लेते हैं, यहाँ पे और यहाँ पे ये ओरिजिनल फाइल है और ये compressor है। compressor फाइल का जो साइज है 172 MB है, जो ओरिजिनल फाइल का साइज है 921 MB। तो कितना फर्क आ चुका है देख सकते हैं फ्रेंड्स। 127, 172 MB आसानी से हम लोग अपलोड कर सकते हैं अपने चैनल के अंदर, और 921 MB अपलोड कर सकते हैं क्या? नहीं ना। तो ये compressor बहुत अच्छा काम आता है, मैं हमेशा यही compressor यूज़ करता हूँ, हैंड ब्रेक। एंड ये, ये बिल्कुल फ्री है, इसके अंदर कोई पैसा डाला लगाने का जरूरत नहीं रहती है। आप इसके हैंड ब्रेक के वेबसाइट पे जाके भी डाउनलोड कर सकते हैं।
डायरेक्ट डाउनलोड हो जाता है। कोशिश करूंगा कि लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में या कमेंट बॉक्स में दूंगा, वहां से जाके भी डायरेक्ट आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो इतना फ़र्क आ जाता है, क्वालिटी में कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होती है फ्रेंड्स। यहाँ पे जो वीडियो का जो क्वालिटी होता है, क्वालिटी कहीं भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होती है। ये देखो एच डी
Welcome back to another video. इस वीडियो में हम जानेंगे थंबनेल पीडीएफ कैसे बनाया जाता है।
सेम साइज आता है, सेम क्वालिटी आती है, इसके अंदर कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होता है।
जैसे कि थंबनेल।
और यहाँ पे ये भी सेम साइज रहता है, सेम क्वालिटी आता है।
Hello friends, welcome back to another video.
देखिए
इस वीडियो में हम जानेंगे थंबनेल।
तो बहुत सारे बड़े-बड़े यूट्यूबर भी इसी को इस्तेमाल में लेते हैं, क्योंकि ये फ्री से फ्री है, फ्री ऑफ कॉस्ट है और कहीं भी इस्तेमाल कर सकते हैं और ये कोई पैसा भरने की ज़रूरत नहीं रहती है, कभी तक भी इस्तेमाल करती है, बिल्कुल फ्री है। तो फ्रेंड्स ये था जो कंप्रेशन का सो हमारा तरीका, जो कैसे फाइल हमारा साइज कंप्रेस कर, कर सकते हैं। ये जो लैपटॉप में जो पीसी में जो सॉफ्टवेयर बताया हूँ वो फ्री सॉफ्टवेयर है। अगर उसके बारे में जानना चाहते हैं तो यहाँ पे लिंक देता हूँ, जाके वहाँ पे जो पहले लिंक दिया हुआ आई बटन में जाके आप उसके बारे में इंट्रोडक्शन दिया हुआ वहाँ वीडियो देख सकते हैं। साथ ही साथ बाकी के चार ऐप के बारे में भी बताया हूँ जो हर एक यूट्यूबर को इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। ये था तरीका जो लैपटॉप में जो सॉफ्टवेयर। आई होप कि आपको ये तरीका अच्छा पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक कर देना और कमेंट कर देना, कुछ कहना चाहते हैं तो, और सब्सक्राइब भी कर लेना। और वीडियो खत्म होने पर कहीं भी मत जाना, यहाँ पे एक वीडियो आएगा शायद आपको काम आने वाला है, यहाँ पे ये वीडियो देख लेना। और सब्सक्राइब करना चाहते हैं तो यहाँ पे क्लिक करके सब्सक्राइब कर लेना।